गैस सिलेंडर के दामों में भारी इजाफा हुआ है और पचास रुपए महंगा हो गया सिलेंडर और साथ ही कॉमर्शियल सिलेंडर भी साढ़े तीन सौ रुपए महंगा हो गया है। गौरव वल्लभ मेरे साथ हैं। महंगाई को लेकर लगातार ये कहा जा रहा था कि महंगाई तो हमारी मुट्ठी में है, अब वो मुट्ठी खुल रही है ऐसे ऐसे करके।
हाँ, महंगाई मुट्ठी में नहीं थी, मुट्ठी में कुछ नहीं था, मुट्ठी में झूठ और फ्रॉड था देश के लोगों के साथ। कहाँ गए वो लोग जो कहा करते थे बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार फलान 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 जी की सरकार। कहाँ गई वो महिलाएं जो पाँच दस रुपये रसोई गैस के सिलेंडर में बढ़ जाते थे तो दिल्ली की सड़कों पे सिलेंडर को फेंका करती थी। आज रसोई गैस के सिलेंडर 1100 के पार और कॉमर्शियल सिलेंडर 2100 के पार हो गया। नहीं चाहिए हमें ऐसी मोदी सरकार जो गैस सिलेंडर पहुंचा दे 1100 के पार।
सात दिन के बाद होली है, मिठाइयाँ कैसे बनेंगी?
मिठाई ना तो घर में बना सकते हो ना बाजार से ला सकते हो। घर में बनाने के लिए आपको चाहिए आटा जो पिछले एक साल में 40% बढ़ा। घर में बनाने के लिए आपको चाहिए दूध जो पिछले 2022 में आठ रुपये प्रति लीटर बढ़ गया। घर में बनाने के लिए आपको चाहिए मसाले और मेवे जिसमें 21% की इन्फ्लेशन है, जनवरी 2023 का भारत सरकार का आंकड़ा है। बाहर जाके ले तो साढ़े तीन सौ रुपये कॉमर्शियल गैस सिलेंडर के दाम बढ़े। तो होली में अब सिर्फ हवा खाओ, ना मिठाई खा सकते हो ना नमकीन खा सकते हो। और हवा खा के मोदी जी चाहते हैं कि लोग बोले thank you Modi ji, धन्यवाद मोदी जी, वाह मोदी जी वाह, अमृतकाल के तोहफे के लिए।
एक डाटा ये कहता है कि यूपीए ने अपने टाइम में 2004 से लगाकर 2014 तक 2 लाख करोड़ रुपए की सब्सिडी दी थी गैस सिलेंडर पर।
दो लाख चौदह हजार करोड़,
जी, और वहीं दूसरी तरफ जब से मोदी गवर्नमेंट आई है उसने पिछले नौ सालों में छत्तीस हजार करोड़ रुपए की सब्सिडी दी है।
छत्तीस हजार पाँच सौ करोड़।
जी, ये ये वो डाटा है, क्या ये डाटा सही है?
बिल्कुल, ये मैं आपको ये डाटा दिखाता हूँ क्योंकि ये भारत सरकार की पीपीएसी का डाटा है और इस डाटा के अनुसार अगर आप देखेंगे तो ये वो डाटा है, ये भारत सरकार का पीपीएसी का डाटा है। आप यहाँ देखेंगे तो ये क्या-क्या सब्सिडी नौ साल में दी गई है, इस सब का जोड़ है दो लाख चौदह हजार करोड़। और यहाँ पर आप देखेंगे zero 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 zero, देख रहे हैं ना आप, ये कोई सब्सिडी इन सालों में नहीं दी गई। अड़तीस हजार पाँच सौ करोड़ रुपया मात्र सब्सिडी दी गई। और तो और सब्सिडी तो नहीं दी, वो तो चलो, उसके ऊपर रसोई गैस सिलेंडर पर पाँच परसेंट और कॉमर्शियल सिलेंडर पर अट्ठारह प्रतिशत gst लगाई। तो हमारी मांग है कि ये जो बढ़त है इसको रोल बैक करें और ना केवल रोल बैक, रसोई गैस सिलेंडर की कीमत 500 के पार नहीं हो सकती।
आखिरी सवाल मैं आपसे लेना चाहूंगा। देखिए, आप मजबूत विपक्ष हैं और कहीं ना कहीं मजबूत विपक्ष की जिम्मेदारी होती है कि जब महंगाई बढ़े, भ्रष्टाचार बढ़े, सवाल जब पूछे जाएं तो उसको सड़कों पर उतरना चाहिए। तो क्या विरोध प्रदर्शन दर्ज कराएगी कांग्रेस?
बिल्कुल होगा, सड़क से लेकर संसद तक इस सवाल को पूछा जाएगा कि क्यों चाहिए मोदी सरकार जो करे रसोई गैस सिलेंडर को 1100 के पार। हमें नहीं चाहिए ऐसी मोदी सरकार जहां पर रसोई गैस हो 1100 के पार और कॉमर्शियल सिलेंडर हो 2100 के पार।
चलिए, वक्त देने के लिए बहुत शुक्रिया। तो साफ तौर पर आप गौरव वल्लभ साहब को सुन रहे हैं, जिनका ये कहना है कि कांग्रेस के समय में जो सिलेंडर 400 का होता था वो 10 साल बीतते बीतते 1100 रुपए का हो गया है। और इनका ये कहना है कि देश की जनता को अब ऐसी सरकार नहीं चाहिए जो महंगाई पर वार ना कर पाए। कैमरा पर्सन रागिब के साथ मोहित शुक्ला, tehzeeb TV, दिल्ली।